श्री गणेशाय नमः। जय हो सरस्वती माँ की, जय हो गुरु महाराज की। ज्योतिर्लिंग somnath ke pradhurbhaav ki katha। प्रजापति दक्ष की 27 कन्याएं थीं। उन्होंने अपनी अश्विनी आदि 27 कन्याओं का विवाह चंद्रमा के साथ कर दिया। कन्याएं पति के रूप में चंद्रमा को पाकर सुशोभित होने लगी और चंद्रमा भी उनके साथ प्रसन्न थी। लेकिन प्रबल भावी से चंद्रमा और पत्नियों की अपेक्षा रोहिणी को ज्यादा प्रेम करते थे, रोहिणी का ही ज्यादा आदर करते थे। इस बात से अन्य पत्नियां दुखी हुई और उन्होंने अपने पिता दक्ष से शिकायत की कि पिताजी ये और पत्नियों का अधिक आदर नहीं करते रोहिणी की अपेक्षा। प्रजापति दक्ष ने बड़े प्रेम से चंद्रमा को समझाया, चंद्रमा आप निर्मल कुल में जन्म हुआ है आपका, आप सभी पत्नियों को समान आदर दें, समान प्रेम करें। लेकिन चंद्रमा ने उनकी बात नहीं मानी। उन्होंने कई बार उनको समझाया लेकिन उन्होंने नहीं माना। तब प्रजापति दक्ष ने कहा, चंद्रमा मैंने तुम्हें कई बार प्रेम से समझाया, प्रार्थना की कि सभी पत्नियों को समान आदर दीजिए, समान प्रेम कीजिए, लेकिन आपने मेरी बात नहीं मानी, इसलिए मैं आज आपको श्राप देता हूँ कि आप क्षय रोग से ग्रसित हो जाइए। इतना होने पर चारों ओर हाहाकार मच गया। देव और ऋषि सभी हाहाकार करने लगे और सब ब्रह्मा भगवान के पास गए। ब्रह्मा भगवान के पास जाकर सबने कहा कि चंद्रमा क्षय रोग से ग्रसित हो गए हैं। तब ब्रह्मा जी ने कहा कि आप इन्हें लेकर प्रभास क्षेत्र में जाइए और शिव की आराधना कीजिए, शिव की आराधना से ही सब कुछ ठीक होगा। तब चंद्रमा सब देवों को साथ लेकर प्रभास क्षेत्र में गए और प्रभास क्षेत्र में उन्होंने पार्थिव शिवलिंग बनाकर भगवान शिव का महामृत्युंजय का उन्होंने 10 करोड़ जप किया और पार्थिव शिवलिंग की पूजा की, शिव की आराधना की और उन्होंने 6 महीने तक खड़े होकर शिव का ध्यान करते रहे। इस पर शिव प्रसन्न हुए उन पर और शिव ने उन्हें साक्षात दर्शन देकर कहा कि सोमनाथ, सोम, मैं आप पे प्रसन्न हूँ, बोलिए क्या वर चाहते हो? तब उन्होंने कहा, चंद्रमा ने, हे भगवान आप मुझ पे प्रसन्न हैं तो मुझे क्षय रोग को मिटाइए। तब भगवान ने कहा कि चंद्रमा आप, आप एक पक्ष में आपकी कलाएं घटेंगी और एक पक्ष में आपकी कलाएं बढ़ती रहेंगी, इससे सब कुछ ठीक रहेगा। फिर देवों ने और ऋषियों ने प्रार्थना की कि हे भगवान आप सभी जीवों के कल्याण के लिए यहाँ विराजमान हो जाइए, इस लिंग में समाहित हो जाइए। तब उन्होंने सभी जीवों के कल्याण के लिए उस पार्थिव लिंग में समाहित हो गए और चंद्रमा के यश को बढ़ाने के लिए उन्होंने सोमनाथ नाम से प्रसिद्ध हो गए।
और जो भी मनुष्य इन ज्योतिर्लिंग का सोमनाथ भगवान का दर्शन और पूजन करता है, वो भोग और मोक्ष दोनों को पा जाता है और क्षय और कुष्ठ भी उसके ठीक हो जाते हैं, जो मनुष्य शिव जी के पूजा करता है, सोमनाथ का उपासक होता है। और उसी के पास उन्होंने देवताओं ने चंद्रकुंड बनाया, सोमकुंड के नाम से जो प्रसिद्ध है, वो पापनाशन तीर्थ के रूप में प्रसिद्ध है। उसमें यदि जो मनुष्य यदि छह महीने तक उसमें प्रतिदिन स्नान करे तो क्षय आदि असाध्य रोग भी उसके ठीक हो जाते हैं। जय हो सोमनाथ भगवान की।